हेलो दोस्तों, अंजना के चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो आइए दोस्तों, आज मैं आप सबको ले चलती हूँ त्रेता युग में। त्रेता युग में कि शबरी को भगवान राम कैसे मिले थे। दोस्तों, भिलनी महातपस्विनी सबरी जाको नाम, मतंग मुनि कह कर गए कि तोहे मिलेंगे श्री राम। ये कहानी एक ऐसे महाभक्त की है, शबरी माता की, जिसने दो जन्म तक भगवान श्री राम का इंतजार किया। भगवान तो भाव के भूखे होते हैं। दोस्तों, मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम जो कई वर्षों की तपस्या के बाद भी ऋषि मुनियों को नहीं मिलते, वो एक भिलनी शबरी के घर स्वयं चल करके आए। ना सिर्फ दर्शन देते हैं बल्कि उस भिलनी के जूठे बेर भी खाते हैं। तो ये भाव ही तो है, ये प्रेम ही तो है दोस्तों। दोस्तों, शबरी माता पिछले जन्म में एक राजा की बहुत सुंदर रानी थी। एक बार दोनों राजा रानी प्रयागराज पर, जहाँ कुंभ का मेला आज भी लगता है, वहाँ पर प्रयागराज में कुंभ के मेले को देखने को राजा रानी दोनों साथ गए। अपने पूर्व जन्म में भी माता शबरी को प्रभु श्री राम से उतना ही प्रेम था जितना कि शबरी के जन्म में था। उस समय रानी ने, जो शबरी माता थी वो पिछले जन्म में जब रानी थी तो रानी ने उस समय राजा से, अपने पति से कहा कि महाराज, मैं बाहर जाकर संत महात्माओं के साथ भगवान श्री राम का भजन कीर्तन करना चाहती हूँ। जिस पर उसके राजा पति ने ये कहकर मना कर दिया कि तुम एक रानी हो, इस तरह के छोटे लोगों के साथ बैठना शोभा नहीं देता, अपनी मर्यादा में रहो। इसके बाद राजा की बात रानी को इस प्रकार चुभ गई कि उन्होंने बाहर जाकर गंगा के पानी में जाकर अपने प्राण त्यागने का निश्चय कर लिया और ईश्वर से प्राण त्यागने से पहले उन्होंने कहा कि हे मेरे राम, हे मेरे प्रभु, अगले जन्म में मुझे इतनी कुरूप बनाना और मुझे इस जन्म में तो आपने बहुत उच्च कुल में पैदा किया है, परंतु अगले जन्म में मुझे भीलनी बनाना ताकि मैं आपकी तपस्या कर आपके दर्शन कर सकूं और कोई मुझ पर पति रूप का बंधन ना हो, कोई जाति का बंधन ना हो। ऐसा कहकर रानी ने श्री राम को प्रणाम करके गंगा नदी में अपने प्राण त्याग दिए। दोस्तों, वही रानी अगले जन्म में शबरी माता भीलनी के रूप में बनी। शबरी को शबरी माता मतंग मुनि की शिष्य थी। शबरी माता मतंग मुनि के जो आश्रम था वहीं पर रहती थी। शबरी माता को मतंग मुनि ने कहा था कि शबरी, श्री राम एक दिन तेरी इस कुटिया पर खुद चलकर आएँगे। दोस्तों, शबरी माता कई वर्षों तक रास्ता प्रतिदिन साफ करती कि कहीं कांटे ना लग जाए जब मेरे श्री राम आए, और फूल बिछाती थी कि मेरे प्रभु आएँगे तो उनको कहीं कांटे ना चुभे। उनके कोमल कोमल चरणों पे उनकी राह तकती रहती और उनके कोमल कोमल चरणों पे फूल, फूलों की सुगंध महकती रहे और उनको फल के भोग मैं लगाऊँगी, ऐसी कल्पना अपने मन में शबरी माता करती रहती। शबरी हर वक्त हे राम हे राम बोलती रहती थी। जब प्रभु राम अपने भाई लक्ष्मण के साथ माता सीता की खोज में दर दर भटक रहे थे तो उनको शबरी की आवाज़ कानों में आई। राम से बड़ा तो राम का नाम होता है दोस्तों। भगवान राम ने लक्ष्मण से कहा कि हे अनुज, मेरी एक माता है जो बरसों से मेरी तपस्या कर रही है, मेरी राह देख रही है। मैं भी अपनी माता से मिलने को व्याकुल हो रहा हूँ। तो हे अनुज, आप मेरे साथ उस माता शबरी की कुटिया में चलें, अब वो समय आ गया है। प्रभु श्री राम माता शबरी की कुटिया में आते हैं दोस्तों। माता शबरी की नज़र जब श्री राम पर पड़ती है तो माता की आँखों से खुशियों की अश्रुधारा बहने लगती है। माता शबरी रो कर कहती है, मेरे राम आप आ गए, मेरे राम आप आ गए। दोनों हाथों को जोड़कर माता शबरी ने प्रभु के चरण पकड़ लिए और कहा, मेरे राम, मैं तो दो जन्मों से आपकी राह देख रही थी। लोग मुझे पागल बुला रहे थे, पर मेरे गुरु ने मुझसे कहा था कि शबरी, एक दिन प्रभु श्री राम तुझसे मिलने जरूर आएँगे। दोस्तों, आप समझ सकते हैं कि कितना अद्भुत दृश्य होगा वो। हम तो सिर्फ कल्पना ही कर सकते हैं कि एक भक्त और भगवान का कितना सुंदर मिलन दो जन्मों के बाद हो रहा है। शबरी भगवान को बड़े प्यार से निहारती रहती है और उनको बैठाकर खाने को बेर देती है, लेकिन बेर कहीं खट्टे ना हो इसलिए चक्कर भगवान को देती है। और मेरे राम उन झूठे बेरों को माता शबरी के हाथों से बड़े प्यार से खाते हैं। भगवान तो भाव के भूखे हैं दोस्तों, अपने भक्तों के साथ बहुत प्रेम करते हैं।
और राम मिलन के बाद माता शबरी ने फिर प्रभु राम से आज्ञा लेकर समाधि ले ली और स्वर्ग लोक को चली गई। मतंग ऋषि ने कहा था कि दुनिया शबरी राम को ढूंढती है, परंतु तू तो इतनी ऐसी खुशनसीब है कि तेरे दरवाजे प्रभु श्री राम स्वयं चलकर आएँगे। तो ऐसी माता शबरी के चरणों में शत शत नमन और प्रभु राम जी को भी शत शत नमन। तो देखा दोस्तों आप सबने, अगर हम अपने मन रूपी इसमें प्रेम रखें, अपने भाव रखें भगवान के प्रति, किसी दूसरे जीव के प्रति भी, तो भगवान एक ना एक दिन हमें ज़रूर मिलते हैं किसी न किसी रूप में, तो जिससे कि हम अपने इस जीवन को भी सफल बना सकते हैं। तो thank you, please subscribe me my channel, thank you.